Hello students, welcome to this organic chemistry lecture. हम लोग आज alkanes पढ़ेंगे और alkanes को के लास्ट लेक्चर में हमने alkanes की प्रिपरेशंस पढ़ी थी और हमने कुछ उसकी रिएक्टिविटीज भी देखी थी alkanes की, कि alkanes जो है बहुत ज़्यादा स्थायी होते हैं, रिएक्टिव नहीं होते एकदम, क्योंकि उनमें जो सिग्मा बॉन्ड्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं और उनको तोड़ने के लिए बहुत अधिक ऊर्जा देनी पड़ती है। इसलिए alkanes जो है बहुत ज़्यादा स्थायी होते हैं और अंडर नॉर्मल कंडीशंस वो रिएक्शंस नहीं देते हैं। Under extreme conditions like high temperature, sunlight या कैटलिस्ट की प्रेजेंस में भी ये अभिक्रिया देते हैं। कैटलिस्ट की प्रेजेंस में आपने पढ़ा है जैसे इनका डिहाइड्रोजनेशन होता है, alkenes और एल्काइंस बनते हैं। तो कंबशन होता है हाई हाई हीट और ऑक्सीजन की प्रेजेंस में कंबशन की अभिक्रियाएँ देते हैं। इसी तरह ये सनलाइट की प्रेजेंस में फ्री रेडिकल मैकेनिज्म देते हैं और हैलोजन्स के साथ रिएक्ट करके एल्किल हेलाइड्स बनाते हैं। तो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म भी आपने पहले पढ़ा हुआ है, जिसमें तीन स्टेप्स होते हैं, चेन प्रारंभन, श्रृंखला प्रारंभन, चेन इनिशिएशन, चेन प्रोपगेशन, श्रृंखला संचरण और चेन टर्मिनेशन या श्रृंखला समापन। चेन प्रारंभन में जो मॉलिक्यूल है, एक रिएक्टेंट मॉलिक्यूल जो है, जो हमारा एक्चुअली रिएजेंट होता है, वो सनलाइट से फोटोन्स की प्रेजेंस में दो क्लोरीन या दो फ्री रेडिकल्स बनाता है और वो आगे इसको चेन को प्रोपेगेट करते हैं या चेन का संचरण करते हैं या श्रृंखला को आगे ले जाते हैं, क्योंकि जो मुक्त मूलक होते हैं उनकी ऊर्जा बहुत अधिक होती है और वो बहुत ज्यादा रिएक्टिव होते हैं। तो it they have high level of high level of energy. So जैसे ही वो बनते हैं वो दूसरे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल से रिएक्ट करके नए मुक्त मूलक बनाते चले जाते हैं और एक रिएक्शंस की अभिक्रियाओं की एक चेन चलती है। लेकिन कभी ना कभी ये हमें अभिक्रिया को समाप्त करना होता है, तो श्रृंखला समापन में जो और भी फ्री रेडिकल्स घूम रहे होते हैं, जनरली गैसियस रिएक्शंस होती हैं तो बहुत सारे मुक्त मूलक एक बार में बनते हैं, तो कुछ मॉलिक्यूल्स प्रोडक्ट में बदल जाते हैं, कुछ जो फ्री होते हैं वो आपस में रिएक्ट करके दोबारा से प्रोडक्ट बना लेते हैं। जैसे इस रिएक्शन में मैंने आपको दिखाया है chlorination of methane. Chlorination of methane को हम एग्जाम्पल ले रहे हैं halogenation ऑफ alkanes में। तो इसमें देखिए पहले स्टेप में जो क्लोरीन है, क्लोरीन मॉलिक्यूल सनलाइट की प्रेजेंस में दो फ्री रेडिकल बनाता है और उसके बाद जब फ्री रेडिकल बन जाता है तो श्रृंखला संचरण का स्टेप प्रारंभ होता है और वो एल्केन या मीथेन के साथ रिएक्ट करके मीथेन का एक हाइड्रोजन एब्स्ट्रैक्ट करता है, अपहरण करता है और C H three free radical बनाता है।
और इसके साथ HCl बदल बनता है। इसके बाद इसी का नेक्स्ट स्टेप में जो फ्री रेडिकल बनता है, वो फिर क्लोरीन के मॉलिक्यूल से रिएक्ट करके और मैथिल क्लोराइड बनाता है और क्लोरीन फ्री रेडिकल हमें मिलता है। तो इस तरह से बहुत सारे मॉलिक्यूल्स फ्री होते हैं, फ्री रेडिकल्स होते हैं। तो श्रृंखला समापन में क्लोरीन क्लोरीन फ्री रेडिकल्स मिलके Cl2 बना लेते हैं और C H three C L मिलके C H C L free radicals मिलके सी एच थ्री सी एल या मैथिल क्लोराइड बना लेते हैं फिर से, और एल्किल या मैथिल फ्री रेडिकल्स मिलके भी आप एल्केन, हायर एल्केन बना लेते हैं। तो इस तरह से ये फ्री रेडिकल का मैकेनिज्म होता है। इसको मैंने क्लोरिनेशन ऑफ मीथेन से समझाया है। मैंने आपको लास्ट लेक्चर चैप्टर में कुछ एनर्जी कंसिडरेशंस दिखाए थे कि बॉन्ड को तोड़ने के लिए ऊर्जा दी जाती है और बॉन्ड जब बनता है तो ऊर्जा रिलीज होती है। तो इनके जो अंतर होता है दोनों का, उसको हम डेल्टा एच से बताते हैं। अगर डेल्टा एच पॉजिटिव है, यानी बॉन्ड तोड़ने में ऊर्जा ज्यादा दी गई और बॉन्ड बनने में ऊर्जा कम निकली है, तो ये रिएक्शन एंडोथर्मिक या ऊष्माशोषी कहलाता है। और अगर डेल्टा एच नेगेटिव है, यानी बॉन्ड तोड़ने में ऊर्जा कम दी गई और बॉन्ड बनने के बाद ऊर्जा ज्यादा रिलीज हुई, तो ये अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी या एक्सोथर्मिक कहलाती है। और मैंने साथ में आपको ये भी बताया था कि जरूरी नहीं है कि बॉन्ड को तोड़ने में जो ऊर्जा हमें दी जाती है और उसका जो डिफरेंस है वो delta H is the difference of the energies, लेकिन जो बॉन्ड तोड़ने में ऊर्जा दी जाती है वो एक उस रिएक्शन की एक कैरेक्टरिस्टिक अमाउंट ऑफ रिएक्शन होता है, यानी एक मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी उस बॉन्ड को तोड़ने के लिए दी जाती है, जिससे वो एक संक्रमण अवस्था में पहुँचते हैं और उसके बाद ही वो प्रोडक्ट्स में बदलते हैं। तो वो जो मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी जो कि बॉन्ड को तोड़ने के लिए दी गई थी, उसको हमने ई एक्टिवेशन या एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन या एक्टिवेशन एनर्जी या संक्रियण ऊर्जा कहा था। तो यहाँ पे ये देखिए दोनों फ्रेजेस काम आएँगे कि पहला स्टेप जो है चेन इनिशिएशन का, उसमें जो Cl2 को बॉन्ड तोड़ने के लिए ऊर्जा दी गई that is 58, यानी अट्ठावन किलो कैलोरी ऊर्जा हमने इसको तोड़ने के लिए दी गई, और इसकी जो डेल्टा एच है वो भी 58 ही रहेगी क्योंकि इस रिएक्शन में कोई भी बॉन्ड बना नहीं है। नेक्स्ट स्टेप में देखिए मीथेन से हाइड्रोजन यानी सी एच बॉन्ड को तोड़ने के लिए ऊर्जा 104 किलो कैलोरी दी जाती है, और जब HCl bond बनता है प्रोडक्ट में तो उसमें ऊर्जा 103 किलो कैलोरी रिलीज होती है। तो इसकी जो डेल्टा एच है वो plus one kilo calorie per mole होगी, ठीक है। और इसमें देखिए जो नेक्स्ट स्टेप है इसी का C H three free radical chlorine से मिलके फिर एल्किल हैलाइड बनाता है, मैथिल क्लोराइड बना रहा है। तो क्लोरीन को तोड़ने के लिए फिर 58 किलो कैलोरी ऊर्जा देनी पड़ेगी, और जो सी एच थ्री सी एल है C H three C L जब बनता है तो एक 84 किलो कैलोरी ऊर्जा रिलीज होती है, यानी ये जो रिएक्शन है वो minus twenty six kilo calorie पर मोल से एक्सोथर्मिक है। इसी के साथ इसमें देखिए, आ, इसमें 84 किलो कैलोरी प्रोडक्ट की ऊर्जा है और वो क्योंकि ज्यादा है तो ये जो डेल्टा एच होगी वो नेगेटिव में होगी। ओवरऑल रिएक्शन जो है उसमें हम दोनों को ऐड कर देते हैं तो minus twenty five kilo calorie पर मोल से ये ऊर्जा, ये जो है वो एक्सोथर्मिक अभिक्रिया होती है। चेन टर्मिनेशन में कोई भी बॉन्ड टूट नहीं रहा है, बॉन्ड बन रहे हैं, तो जो भी अभिक्रिया होगी वो बॉन्ड, अ, बनने की होगी और जो भी है एनर्जी चेंजेस होंगे वो एनर्जी रिलीज ही होगी। तो ये सारे अभिक्रिया जो है वो माइनस में होंगी डेल्टा एच, और ये एक्सोथर्मिक अभिक्रिया होती हैं क्योंकि जो डेल्टा डिसोसिएशन जो एनर्जी है वो इसमें जीरो है। ठीक है, तो इस तरह से इसमें एनर्जी चेंजेस दिखाए हैं। अब इसको अगर हम एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम पे लें और संक्रमण अवस्था या एक्टिवेशन एनर्जी को कंसीडर करें तो इसकी कुछ लॉज हैं। वो लॉ ये कहती है कि जिन अभिक्रियाओं में बॉन्ड टूटते हैं, बनते नहीं हैं, जैसे पहली अभिक्रिया फर्स्ट इनिशिएशन की, उसमें बॉन्ड टूटते हैं, बॉन्ड बनते नहीं हैं, तो इस तरह की अभिक्रियाओं में जो डेल्टा एच होता है वो हमेशा ई एक्टिवेशन से के बराबर होगा और ई एक्टिवेशन हमेशा जीरो से ज्यादा होगी क्योंकि बॉन्ड तोड़ने के लिए ऊर्जा देनी पड़ती है। इसी तरह चेन प्रोपगेशन में जहाँ बॉन्ड बन भी रहे हैं, बॉन्ड टूट भी रहे हैं, वो डिपेंड करता है कि अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी है कि ऊष्मा शोषी है, क्योंकि delta H is not equal to delta E activation है ना। और जो लास्ट है जिसमें चेन सिर्फ बॉन्ड्स टूट रहे हैं, उसमें जो ई एक्टिवेशन होती है वो जीरो होगी और जो डेल्टा एच है वही जो बॉन्ड बनने के बाद जो एनर्जी रिलीज हुई है that is only delta H, और वो जीरो से ज्यादा होगी और the reaction will be exothermic. तो ये मैंने कुछ ग्राफ से भी इसको एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम्स के द्वारा भी इसमें दिखाया है आपके समझने के लिए। ये तो एग्जाम्पल था क्लोरीनेशन ऑफ मीथेन का। अब अगर हम दूसरे हेलोजन्स लेते हैं तो और दूसरे जो हेलोजन्स हैं फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, इनकी हम रिएक्टिविटी देखते हैं कि जब ये एल्केन से रिएक्ट करेंगे तो ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी इनकी क्या होगी। फ्लोरीन सबसे ज्यादा रिएक्ट करता है, बहुत फास्ट रिएक्ट करता है और ये एक्सप्लोजन्स करता है। तो under lab conditions fluorination is not recommended.
और क्लोरीनेशन और ब्रोमिनेशन में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, लेकिन क्लोरीन की जो रिएक्टिविटी है वो ब्रोमीन से ज़्यादा है और ब्रोमीन के बाद जब आयोडीन आता है तो आयोडीन बहुत ज़्यादा स्लो है और वो इतना स्लो है कि जो एच I अभिक्रिया में बनता है वो वापस से एल्किल आयोडाइड से रिएक्ट करके और आयोडीन और वाटर में बदल जाता है। तो आयोडीनेशन भी हमें अंडर नॉर्मल कंडीशंस नहीं प्राप्त होता एल्किल जो एल्किल आयोडाइड है। तो हमारी जो कंपैरेटिव स्टडी रह जाती है लैब में, वो क्लोरीनेशन और ब्रोमिनेशन पर रह जाती है। इसमें देखिए, जो इसमें हम रेट्स ऑफ़ रिएक्शन भी पढ़ेंगे, कौन सी अभिक्रिया इसमें स्लो होगी जो रेट ऑफ़ रिएक्शन को बताएगी। तो इस तरह से इनकी जब अभिक्रियाओं की जो ऊर्जा कंसिडरेशंस देखे गए तो इसमें मैंने देखिए आपको बताया है कि तीन स्टेप्स मेन है। एक तो बॉन्ड का टूटना, फ़र्स्ट चेन श्रृंखला प्रारंभन का, और दूसरा श्रृंखला प्रोपेगेशन में भी संचरण में पहला स्टेप कि जो एल्केन है उससे हाइड्रोजन एब्स्ट्रैक्ट करके जो जो आयोडीन हेलोजन फ्री रेडिकल है वो एल्किल फ्री रेडिकल बनाता है और एच बनाता है। और ये एल्किल फ्री रेडिकल दोबारा एक्स टू से रिएक्ट करके एल्किल हेलाइड बनाता है और एल्किल हेलाइड फ्री रेडिकल हमें, हेलोजन फ्री रेडिकल हमें फ्री मिलते हैं। तो ये तीन स्टेप्स की एनर्जीज को अगर हम कंसीडर करें तो हमने डेल्टा एच और रिएक्टिवेशन के कुछ डेटा लिया हुआ है। तो इसमें देखिए फ्लोरीन की डेल्टा एच है पहले स्टेप में को हम कंसीडर करते हैं, plus thirty eight, plus fifty eight, plus forty six और थर्टी सिक्स, और ये एक्टिवेशन है fifty eight, fifty eight, sorry इसकी जो फ्लोरिनेशन की है that is thirty eight, C L two की फिफ्टी एट, ब्रोमीन की फोर्टी सिक्स और आयोडीन की थर्टी सिक्स। ठीक है, तो इसमें आप अगर ऑर्डर ऑफ इसमें रिएक्टिविटी देखेंगे तो आयोडीन की जो रिएक्शन एनर्जी है, हीट है, वो सबसे कम है और उससे ज्यादा है फ्लोरीन की, उसके बाद ब्रोमीन की और उसके बाद क्लोरीन की। तो इसमें आयोडीन क्योंकि हम की रिएक्टिविटी हमने जब पहले देखी है तो हमने देखा आयोडीन सबसे कम रिएक्ट करता है, यानी आयोडीन को तोड़ने के लिए सबसे ज्यादा ऊर्जा देनी पड़ेगी आयोडीन बॉन्ड्स को, आई टू बॉन्ड को। ठीक है, तो सबसे ज्यादा ऊर्जा देनी पड़ेगी, लेकिन यहाँ पर जो है वो हमें सबसे कम ऊर्जा दिखाई दे रही है। उसके बाद इसमें आ रहा है फ्लोरीन, जबकि फ्लोरीन की लोएस्ट होनी चाहिए क्योंकि फ्लोरीन बहुत जल्दी फास्ट रिएक्ट करता है, तो जितनी कम एक्टिवेशन एनर्जी होती है उतनी ही ज्यादा, उतना ही स्लो फास्ट रिएक्शन होता, होता है। तो इसमें लेकिन स्लो लोएस्ट जो दिखाई गई है वो आयोडीन की दिखाई गई है, और उसके बाद क्लोरीन और ब्रोमीन। तो क्लोरीन की रिएक्टिविटी सेकंड नंबर पे है, जबकि इसमें लास्ट दिखाई गई है कि क्लोरीन बॉन्ड को तोड़ने के लिए सबसे ज़्यादा ऊर्जा देनी पड़ेगी, जबकि ये होना चाहिए था फ्लोरीन के साथ। तो इससे हम ये मान सकते हैं कि ये जो स्टेप है, ये ऑर्डर ऑफ़ रिएक्टिविटी को फॉलो नहीं कर रहा, इसलिए इससे हम किसी भी इस अभिक्रिया की रेट नहीं निकाल सकते। तो फ़र्स्ट स्टेप जो है वो चेन इनिशिएशन का जो स्टेप है वो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप नहीं है। सेकेंड स्टेप में देखिए, इससे पहले हम थर्ड स्टेप देखते हैं। इसमें भी सिर्फ़ फ्लोरीन की सबसे ज़्यादा है ऊर्जा, बाकी सबकी लगभग बराबर है। तो इतनी कम डिफरेंस इनकी स्टेप रिएक्टिविटीज में नहीं है जितना इसमें ऊर्जा में कम डिफरेंस दिखाया गया है। और ई एक्टिवेशन तो इनकी सभी की लेस है, क्योंकि जैसे ही फ्री रेडिकल बनता है वो ऊर्जा का हास करके और प्रोडक्ट में बदल जाता है, इसलिए ये अभिक्रिया बहुत फास्ट होती है। तो ई एक्टिवेशन इसमें बहुत लेस है क्योंकि इसमें बॉन्ड तोड़ने बहुत फास्ट रिएक्शन हो रहा है, सी एल टू बॉन्ड जो है बहुत फास्ट टूट रहा है, या एक्स टू बॉन्ड जो है वो बहुत ही फास्ट जल्दी से तेजी से टूट जाता है। तो ये भी ऑर्डर ऑफ़ रिएक्टिविटी के अनुसार नहीं है, तो इसको भी हम ऊर्जा का या जो rate of reaction determining step नहीं मान सकते। अब आता है हमारा थर्ड स्टेप। थर्ड स्टेप में जो मैंने आपको ऑर्डर दिखाया है वो बिल्कुल मैच कर रहा है इनके हेलोजनेशन, हेलोजन्स की रिएक्टिविटीज के ऑर्डर से। तो इसमें देखिए सबसे कम है फ्लोरीन की, देन क्लोरीन की, ब्रोमीन की और आयोडीन की। तो क्योंकि इसमें उसे अनुसार रिएक्टिविटी के अनुसार ही अभिक्रिया जो एनर्जी चेंज है या डेल्टा एच है या ई एक्टिवेशन है वो दिखाई गई है, तो इससे हम ये मान सकते हैं कि जो चेन जो rate of reaction determining step है इस अभिक्रिया में वो थर्ड स्टेप, सेकंड स्टेप है। सेकंड स्टेप का मतलब जब एल्केन से जो हेलोजन फ्री रेडिकल है हाइड्रोजन का अपहरण करके मुक्त मूलक बना रहा है, वो स्टेप रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है। यानी मुक्त मूलक बनने की जो रिएक्शन है वो रेट ऑफ़ रिएक्शन बताएगी। आपको पता है मुक्त मूलक भी चार प्रकार के होते हैं, टर्शरी, सेकेंडरी, प्राइमरी और मेथिल। तो जो सबसे ज्यादा स्थायी मुक्त मूलक होगा वो सबसे पहले बनेगा और जो सबसे कम स्थायी होगा वो, वो सबसे लास्ट में बनेगा। तो ये ऑर्डर ऑफ़ रिएक्टिविटी जब हम डिफरेंट alkanes पर हेलोजन की रिएक्टिविटी देखेंगे तो हम ये देखेंगे कि हमारा जो ऑर्डर ऑफ़ रिएक्टिविटी है या जो सेकेंड स्टेप है that proves to be the accurate rate determining step. तो this is about today's lecture. Thank you.